Hello everyone, welcome. Now we will study the subject Basic Principles of Radiotherapy of DRT Part Second. तो जैसा कि आज का हमारा जो टॉपिक है वो है RADIOACTIVITY। अब अपन बात करते हैं कि RADIOACTIVITY होती क्या है और हमको यहाँ पे इसे पढ़ने की ज़रूरत क्यों पड़ी। तो जैसा कि अपने रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में हम रेडिएशंस के बारे में पढ़ते हैं, that means radiation के बिना अपना रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पे अपना जो रेडिएशन का जो सोर्स होता है, अपन बात करते हैं रेडिएशन के सोर्स की, तो अपना जो डायग्नोस्टिक डिपार्टमेंट है, दो डिपार्टमेंट होंगे अपने, एक होता है अपना डायग्नोस्टिक डिपार्टमेंट और दूसरा होता है अपना थेरेपी डिपार्टमेंट। डायग्नोस्टिक डिपार्टमेंट में हम रेडिएशन की सहायता से किसी भी डिजीज़ के बारे में पता लगाते हैं और थेरेपी डिपार्टमेंट में रेडिएशन की सहायता से उस डिजीज़ का या फिर और किसी डिजीज़ का, that means malignant disease का यहाँ पे ट्रीटमेंट किया जाता है। तो ये तो हुआ डिपार्टमेंट की बात। अब अपन बात करते हैं यहाँ पे रेडिएशन की। तो जो अपना डायग्नोस्टिक डिपार्टमेंट होता है वहाँ पे अपन जो रेडिएशन काम में लेते हैं वो नॉर्मली होती है अपनी एक्सरे, ठीक है। चाहे आप नॉर्मल एक्सरे मशीन की बात कर लो या फिर आप सीटी मशीन की बात कर लो, वहाँ पे भी हम एक्सरे ही काम में लेते हैं। और बाकी की जो डायग्नोस्टिक है जहाँ पे रेडिएशन, वहाँ पे अल्ट्रावायलेट रेज फॉर एग्जांपल, जो आपके अल्ट्रासोनोग्राफी, वहाँ पे अपन अल्ट्रासाउंड वेव्स काम में लेंगे और एमआरआई के अंदर हम मैग्नेटिक रेडिएशन काम में लेंगे। तो that means अपना रिलेशन किससे है, रेडिएशन से। जैसे अपन बात करते हैं थेरेपी डिपार्टमेंट की, तो थेरेपी डिपार्टमेंट में अपने gamma rays, beta rays, particles, alpha, beta, neutron, इन सब की, that means हम इन सब का इस्तेमाल करते हैं। तो अब अपन बात करते हैं कि ये जो गामा रेज आ रही हैं आपकी, बीटा रेज जो पार्टिकल है, sorry gamma rays, beta particles, neutrons, ठीक है, अल्फा पार्टिकल, ये सब कहाँ से आ रहे हैं, इनका सोर्स क्या है, इनका स्रोत क्या है। तो वो जो इनका जो सोर्स है वो अपना रिलेट करता है RADIOACTIVITY से। अपन ये नहीं कह सकते कि इन रेडिएशंस का स्रोत RADIOACTIVITY है, that means इनका सोर्स RADIOACTIVITY, ये नहीं कर सकते। इनका जो सोर्स है उसमें से जो ये रेडिएशन निकल रही है, वहाँ पे जो बीच में जो प्रोसेस होती है वो क्या कहलाती है, आपकी RADIOACTIVITY कहलाती है। अभी अपन ने RADIOACTIVITY के डेफिनेशन के बारे में यहाँ पे डिस्कस नहीं किया है, केवल हमने नॉर्मल वे में डिस्कस किया है कि RADIOACTIVITY है क्या, RADIOACTIVITY किन चीज़ों से रिलेट करती है। अपन दो चीज़ें लेके चल रहे हैं, एक आपका radioactive source, that means ऐसा मटेरियल जिसमें से आपकी रेडिएशंस निकल रही हैं, और दूसरी तरफ है आपकी रेडिएशंस। तो बीच में जो वो जो प्रोसेस हो रही है, जिस प्रोसेस के कारण आपका वो जो रेडियो एक्टिव सोर्स है वो रेडिएशन एमिट कर रहा है, वो रेडिएशन आपकी गामा रेज भी हो सकती है, अल्फा पार्टिकल भी हो सकते हैं, बीटा पार्टिकल भी हो सकते हैं, न्यूट्रॉन्स भी होते हैं। That means वो जो रेडियो एक्टिव सोर्स है वो किसी प्रोसेस के कारण ही तो क्या करेगा, रेडिएशन को एमिट करेगा। तो वहाँ पे वो जो प्रोसेस होती है वो क्या कहलाती है, आपकी RADIOACTIVITY कहलाती है। तो अब अपन बात करते हैं इसके इंट्रोडक्शन की। तो जैसा कि इंट्रोडक्शन पढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि RADIOACTIVITY की हमने बात कर ली कि ये किससे रिलेट कर रहा है, अपना रेडियो एक्टिव सोर्स से रिलेट कर रहा है। और जैसा कि अपन जहाँ पे रेडिएशन के बारे में पढ़ते हैं वहाँ पे रेडिएशन के सोर्स के बारे में भी पढ़ते हैं, तो हम दो चीज़ें पढ़ते हैं कि आपके रेडियो एक्टिव सोर्स दो प्रकार के होते हैं, एक होता है नेचुरल रेडियो एक्टिव सोर्स और एक होता है आर्टिफिशियल रेडियो एक्टिव सोर्स। तो इन्हीं दोनों के अकॉर्डिंग, ठीक है, that means इन दोनों सोर्स के अकॉर्डिंग ही आपकी RADIOACTIVITY को भी दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। फर्स्ट आती है आपकी नेचुरल RADIOACTIVITY और सेकंड आती है आपकी आर्टिफिशियल RADIOACTIVITY। अब ऐसे इससे समझते क्या हो आप, इससे ये समझते हैं कि फॉर एग्जांपल अपने दो सोर्स है, एक है नेचुरल और एक है आर्टिफिशियल, ठीक है। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं सोर्सेज की। यहाँ पे रेडियो एक्टिव सोर्स जो कि रेडिएशन एमिट करता है, ठीक है, नेचुरल that means जो अपने को प्रकृति में मिलता है, और आर्टिफिशियल जो कि अपना लैब में क्रिएट किया जाता है। अब क्रिएट करते कैसे हैं वो अपन पढ़ेंगे बाद में, बट बात यहाँ पे हो रही है नेचुरल और आर्टिफिशियल की। नेचुरल सोर्स जो कि प्रकृति में मिलता है और आर्टिफिशियल जो कि क्रिएट किया जाता है। अब बात आती है RADIOACTIVITY। RADIOACTIVITY की मैंने आपको बताई कि वो प्रोसेस जिसके कारण रेडियो एक्टिव सोर्स क्या कर रहा है, रेडिएशन एमिट कर रहा है, वो क्या कहलाएगी, आपकी RADIOACTIVITY कहलाएगी। तो that means natural जो रेडियो एक्टिव सोर्स होगा वहाँ पे जो RADIOACTIVITY होगी वो वो कहलाएगी आपकी नेचुरल RADIOACTIVITY। और जो आपका आर्टिफिशियल रेडियो एक्टिव सोर्स है वहाँ पे जो RADIOACTIVITY की जो प्रोसेस होगी वो कहलाएगी आर्टिफिशियल RADIOACTIVITY। तो जैसे ही अपन यहाँ पे बात करते हैं कि RADIOACTIVITY, आप नेचुरल की अगर बात करें तो नेचुरल RADIOACTIVITY को सबसे पहले हेनरी बेकरल ने 1896 में खोजा था, ठीक है। मैं that means Henry Becquerel ने रेडियो एक्टिव के एक्टिविटी के बारे में डिस्कवरी की थी। और अगर अपन बात करें आर्टिफिशियल RADIOACTIVITY की, ठीक है, तो उसके बारे में अपने को मैडम क्यूरी ने 1934 में बताया था, ठीक है। अब अपन बात करते हैं इसके इंट्रोडक्शन की, that means इसकी साइंटिफिक डेफिनेशन की, कि साइंस आपको RADIOACTIVITY की क्या डेफिनेशन बताती है। RADIOACTIVITY is a spontaneous emission of the particles such as alpha, beta, neutron and radiation waves such as X, gamma rays or both at same time from the decay of certain atoms due to an adjustment of their internal structure, unstable state to stable state.
That means radioactivity एक ऐसी प्रोसेस है जिसके अंदर स्पॉन्टेनियस एमिशन होता है पार्टिकल्स का। ठीक है, कौन कौन से पार्टिकल्स का? अल्फा, बीटा, न्यूट्रॉन। इन पार्टिकल्स का क्या हो सकता है? Spontaneous emission and radiation waves such as X, gamma rays और both at same time. That means particles का एमिशन हो सकता है, अल्फा का, बीटा का, न्यूट्रॉन का, या फिर रेडिएशन का। तो रेडिएशन में भी कौन कौन सी? एक्स रेज, गामा रेज और बोथ एट सेम टाइम, या फिर दोनों एक साथ। From decay of certain atom, किसी भी सर्टेन एटम्स के डीके होने के कारण, due to an adjustment of their internal structure. Decay क्यों होता है? क्योंकि उनकी जो इंटरनल स्ट्रक्चर होती है उनमें थोड़ा सा एडजस्टमेंट होता रहता है। अब वो एडजस्टमेंट क्या होता है? Unstable state to stable state. Unstable state से वो स्टेबल स्टेट में जाने की कोशिश करते हैं। That means अगर अपन सिंपल लैंग्वेज में बात करें तो यहाँ पे है कि radioactivity is a spontaneous emission, spontaneous spontaneous emission, that means स्वतः उत्सर्जन, अपने आप इसके अंदर क्या होता है? उत्सर्जन होता है पार्टिकल्स का। ठीक है, that means होता क्या है कि कोई भी आपका एटम है वो किस में होता है? आपकी अनस्टेबल स्टेट में है। अब वो क्या करेगा? स्टेबल स्टेट में जाने की कोशिश करेगा। तो ये जो प्रोसेस होती है अनस्टेबल स्टेट से स्टेबल स्टेट में जाने की प्रोसेस, इसी के बीच में वो क्या करता है? कुछ radiations, for example X, gamma या फिर बोथ, दोनों एक साथ, या फिर इन पार्टिकल्स जो आपके पार्टिकल है अल्फा, बीटा, न्यूट्रॉन, इन सब का स्वतः लगातार उत्सर्जन करता रहता है और खुद क्या होता रहता है? डीके होता रहता है। वो चाहता तो है अनस्टेबल से स्टेबल स्टेट में, बट वो जा नहीं पाता है वहाँ पे और उसमें से डीके होता रहता है। That means atom का डीके होता रहता है और वहाँ से पार्टिकल्स और रेडिएशन निकलती रहती है। जैसे कि हम यहाँ पे बता रहे हैं कि इतने पार्टिकल और इतने रेडिएशन, अपन ये नहीं कह रहे हैं यहाँ पे कि हर एटम से ये सारी रेडिएशन निकलेंगी और ये सारे पार्टिकल्स निकलेंगे। ये डिपेंड करता है एटम के डीके होने पे, डिसइंटीग्रेशन होने पे, कि वहाँ पे कौन से पार्टिकल्स एमिट होंगे या फिर कौन सी रेडिएशंस निकलेंगी। प्रोसेस क्या है मेन जो RADIOACTIVITY की, that means जो आपका रेडियो एक्टिव सोर्स है वो रेडिएशन क्यों एमिट कर रहा है? Because वो अनस्टेबल स्टेट से स्टेबल स्टेट में जाना चाहता है और वो इसी के, that means इसी प्रोसेस के कारण वो क्या करता है? डीके होता रहता है, टूटता रहता है और स्वतः उत्सर्जन करता रहता है, या तो पार्टिकल्स का उत्सर्जन करेगा या फिर रेडिएशन का उत्सर्जन करेगा। RADIOACTIVITY was first discovered by the Henri Becquerel in 1896। जैसा कि मैंने आपको बताया, यहाँ पे नेचुरल RADIOACTIVITY की बात कर रहे हैं अभी अपन, तो नेचुरल RADIOACTIVITY को सबसे पहले हेनरी बेकरल ने 1896 में डिस्कवर किया था।
During the radioactive process the atoms changes its atomic number and chemical identity. An atom with unstable nuclei that perform radioactivity is called radioisotopes. तो जैसा कि इन्होंने बताया आपको कि during the radioactive process, जो आपकी RADIOACTIVITY की जो प्रोसेस हो रही है, that means जब आपका एटम अनस्टेबल स्टेट से स्टेबल स्टेट में जा रहा है और वो स्पॉन्टेनियस एमिशन कर रहा है, स्वतः उत्सर्जन कर रहा है पार्टिकल्स का या रेडिएशंस का, उस प्रोसेस के वक्त एटम क्या करता है, the atom changes its atomic number. Atom क्या करता है, खुद का एटॉमिक नंबर चेंज कर लेता है। चेंज कैसे करता है, because उसमें से क्या होते हैं, पार्टिकल्स का जब एमिशन होता है तो वहाँ पे उसके एटॉमिक नंबर में चेंज आता है। एंड केमिकल आइडेंटिटी, इसी के साथ साथ में वो, वो अपनी केमिकल आइडेंटिटी को भी क्या कर लेता है, बदल देता है। An atom with unstable nuclei, that means ऐसा एटम जिसका न्यूक्लियस क्या है, अनस्टेबल है, that means वो पूरा एटम ही क्या है आपका, अनस्टेबल है। That perform RADIOACTIVITY, और जो कि RADIOACTIVITY की प्रोसेस को परफॉर्म कर रहा है वो आपका कौन सा एटम कहलाता है या फिर वो क्या कहलाते हैं, रेडियो आइसोटोप्स कहलाते हैं। अब अपन बात करते हैं यहाँ पे आइसोटोप्स की। अगर अपन नॉर्मल आइसोटोप्स की बात करें, अपनी जो पीरियोडिक टेबल है उसमें जो एलिमेंट्स है वहाँ पे भी that means इनके भी आइसोटोप्स पाए जाते हैं। तो सबसे पहले अपन नॉर्मल आइसोटोप्स की अगर बात करें तो आइसोटोप्स वो एलिमेंट होते हैं जिनमें नंबर ऑफ प्रोटॉन्स तो सेम होते हैं but number of neutrons same नहीं होते। That means वो एलिमेंट जहाँ पे नंबर ऑफ प्रोटॉन्स सेम होते हैं और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स अलग-अलग होते हैं, वो आपके एलिमेंट्स एक दूसरे के आइसोटोप्स कहलाते हैं। तो वहीं पे यहाँ पे जो अपना रेडियो एक्टिव सोर्स है जो कौन से प्रोसेस कर रहा है, RADIOACTIVITY के कर रहा है। अब RADIOACTIVITY में क्या करता है, अनस्टेबल स्टेट से स्टेबल स्टेट में जाना चाहता है, स्पॉन्टेनियस एमिशन करता है, स्वतः उत्सर्जन करता है पार्टिकल्स का, इन सब का, और वो इसी प्रोसेस के कारण इन रेडिएशंस का एमिशन करता है और वो खुद क्या कहलाता है, रेडियो आइसोटोप कहलाता है, because वो अपना एटॉमिक नंबर चेंज कर लेता है और अपनी केमिकल आइडेंटिटी चेंज कर लेता है। The initial atoms are called parent and the products are called daughter. तो जैसा कि अभी आपने यहाँ पे देखा कि जो आपके रेडियो एक्टिव सोर्सेज हैं वहाँ पे प्रोसेस हुई RADIOACTIVITY की, RADIOACTIVITY के कारण स्पॉन्टेनियस एमिशन हुआ, स्वतः उत्सर्जन हुआ, उसके कारण उसने कुछ पार्टिकल्स एमिट किए। अब जैसा कि वो जो पार्टिकल्स एमिट कर रहा है उन पार्टिकल्स के भी क्या होगा, एटॉमिक नंबर भी होगा और उनका एटॉमिक वेट भी होगा, ठीक है। तो यहाँ पे अपन बात कर रहे हैं पेरेंट्स एंड डॉटर की, that means the initial atom are called parents. जो स्टार्टिंग में जो आपके एटम्स थे वो क्या कहलाएँगे, पेरेंट्स कहलाएँगे, and the products are called daughter. और उनमें से जो उत्सर्जन हुए हैं, ठीक है, जो उनमें से निकले हैं वो आपके एटम्स कौन से कहलाएँगे, that means वो प्रोडक्ट्स क्या कहलाएँगे, डॉटर कहलाएँगे, ठीक है।
Artificial radioactivity was discovered by Madame Curie in 1934। दूसरी जो आपकी RADIOACTIVITY होती है that means artificial, जहाँ पे आर्टिफिशियल रेडियो एक्टिव सोर्स के अंदर RADIOACTIVITY की प्रोसेस होती है। आर्टिफिशियल RADIOACTIVITY को सबसे पहले 1934 में मैडम क्यूरी ने डिस्कवर किया था। अब अपन बात करते हैं यहाँ पे डिसइंटीग्रेशन की, ठीक है। जैसा कि RADIOACTIVITY की जो प्रोसेस होती है उसके वक्त जो आपका एटम होता है उसमें डीके होता है, that means वो टूटता है, ठीक है। उसमें से आपके जो पार्टिकल्स निकल रहे हैं, एटॉमिक नंबर उसका चेंज हो रहा है, एटॉमिक वेट उसका चेंज हो रहा है, तो ये सब चेंज होने के कारण क्या होता है, उसमें से डिसइंटीग्रेशन होता है। तो अब अपन बात करते हैं यहाँ पे डिसइंटीग्रेशन that means activity की। The term activity is defined as the number of atoms disintegration per unit time from radio isotopes and it is measured by the unit curie. That means कि किसी भी रेडियो आइसोटोप से पर यूनिट टाइम में कितने नंबर ऑफ एटम्स डिसइंटीग्रेट हो रहे हैं, ठीक है। That means किसी भी रेडियो आइसोटोप्स में से पर यूनिट टाइम में कितने एटम्स डिसइंटीग्रेट हो रहे हैं, यही क्या कहलाता है, एक्टिविटी कहलाता है। It is measured by the unit curie, और इसकी यूनिट क्या होती है, क्यूरी होती है। और ये चीज़ें हमने रेडिएशन यूनिट में भी डिस्कस की थी, अगर आपको याद हो तो। अब अपन बात करते हैं यहाँ पे वन क्यूरी की। तो जैसा अभी अपन ने एक्टिविटी की यहाँ पे बात की, एक्टिविटी में अपन ने बात की कि पर यूनिट टाइम में कितने नंबर ऑफ एटम्स डिसइंटीग्रेट हो रहे हैं, वही क्या कहलाएगा आपका, एक्टिविटी कहलाएगा, और इसकी यूनिट है क्यूरी। तो अगर अपन वन क्यूरी की बात करेंगे तो यहीं से आप रिलेशन निकाल सकते हो कि वन सेकेंड में कितना डिसइंटीग्रेशन हो रहा है, ठीक है। One curie is the number of disintegration per second from 1 gram of radium and it is found to be 3.7 into ten to the power 10 D P S. That means कि एक सेकेंड में एक ग्राम रेडियम से कितने नंबर ऑफ एटम्स डिसइंटीग्रेट हो रहे हैं, वो आपका क्या कहलाता है, वन क्यूरी कहलाता है। और जो आपका रेडियम था, ठीक है, सबसे पहले उसी की खोज की गई थी। It is found to be 3.7 into ten to the power ten D P S. और ये कितने होते हैं, तीन पॉइंट सात इंटू दस की पावर दस D P S disintegration per second. That means एक ग्राम रेडियम में से एक सेकेंड में इतने एटम्स डिसइंटीग्रेट हो जाते हैं। और यही क्या कहलाता है आपके टर्म एक्टिविटी कहलाता है, और एक्टिविटी की यूनिट क्यूरी कहलाती है। अब अपन बात करते हैं अपने रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन लॉ की, ठीक है। Radioactive disintegration law given by the Rutherford and Soddy. इसको दिया किसने था, दो साइंटिस्ट थे, रदरफोर्ड और सोडी ने इसके बारे में बताया था। अब इन्होंने क्या बताया, this law states that the number of atoms that disintegrates in unit time is proportional to the number of radioactive atoms present at that instant.
इन्होंने बताया आपको साफ साफ कि जितने भी नंबर ऑफ एटम्स डिसइंटीग्रेट हो रहे हैं एक सेकेंड में, ठीक है, आप पर यहाँ पे पर सेकेंड की बात कर रहे हैं, डीपीएस की अपन यहाँ पे बात करें, disintegration per second. Number of atoms disintegration per second is directly proportional to the number of radio isotopes present at that time. That means कि उस वक्त वहाँ पे कितने रेडियो आइसोटोप्स प्रेजेंट है। ऑब्वियस सी बात है, जितने ज़्यादा रेडियो आइसोटोप्स आपके पास में होंगे उतना ही ज़्यादा वहाँ पे क्या होगा, डीपीएस होगा, डिसइंटीग्रेशन पर सेकेंड होगा। जितने अपना अभी जो पीछे अपन ने चीज़ पढ़ी वहाँ पे अपन ने पढ़ा कि एक ग्राम रेडियम से तीन point seven into ten to the power ten D P S हो रहा है। वहीं पे अगर आप एक एक ग्राम के दो रेडियम के एटम लेते हो तो डिसइंटीग्रेशन आपका कितना हो जाएगा, दो गुना हो जाएगा। That means D P S disintegration per second directly proportional है किसके, एटम्स कितने प्रेजेंट है। That means जो आपके रेडियो एक्टिव एटम्स हैं वो कितने प्रेजेंट हैं उस वक्त, ठीक है। अब इसका जो डेरिवेशन है, वैसे देखा जाए तो आपके ट्वेल्थ में यहाँ पे ट्वेल्थ में इन चीज़ों के बारे में हम अच्छे से डिस्कस करते हैं, इन डेरिवेशन के बारे में अच्छे से डिस्कस करते हैं, यहाँ पे अपनी हाफ लाइफ के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे, तो वहाँ पे भी अपना डेरिवेशन अपन यहाँ पे शॉर्ट में डिस्कस करते हैं because अपने सिलेबस में इतना डेराइव करके नहीं है। तो जैसा कि इन्होंने बात की minus D N by D T is directly proportional to the N. अब यहाँ पे D N by D T क्या है, D P S, number of disintegration per second, D N number of disintegration of the atom, D T per second, directly proportional to the N. N क्या है यहाँ पे, रेडियो एक्टिव एटम्स उस वक्त कितने प्रेजेंट है उससे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। जो चीज़ें अपन ने अभी थ्योरी में लिखी उसी को अपन ने यहाँ पे मैथमेटिकली लिख दी। Minus D N by D T is equal to lambda N. Directly proportional के साइन को हम हटाते हैं और यहाँ पे एक कांस्टेंट रखते हैं जिसको हमने यहाँ पे लैम्डा रखा, और लैम्डा यहाँ पे क्या कहलाता है आपका, डीके कांस्टेंट कहलाता है। The unit of the decay constant is second inverse. तो जैसा कि अपन ऊपर वाले फॉर्मल फॉर्मूले से अगर डीके कांस्टेंट की यूनिट निकालते हैं तो वो आपकी आती है सेकेंड इनवर्स, और वो कैसे आती है, ऊपर वाला फॉर्मूला है वो अपना है minus D N by D T is equal to lambda N. अगर आप एन को इस साइड में लेके आते हो आपके पास फॉर्मूला बनता है minus D N by D T into one by N. तो जैसा कि आप देखोगे कि ऊपर आपके पास होगा डी एन और नीचे आपके पास होगा डी टी और एन। तो जो यूनिट आपकी डी एन की होगी नंबर ऑफ एटम्स, वही वहाँ पे आपकी क्या हो रही है यूनिट, आपकी यूनिट की बात कर रहे हैं पर नंबर ऑफ एटम्स की बात नहीं कर रहे। जो यूनिट आपकी किसकी है, डी एन की है, वही यूनिट आपकी क्या है, एन की है। तो ये दोनों यूनिट अपने आप में कैंसिल हो जाएंगी, तो आपके पास केवल और केवल किसकी यूनिट बचेगी, टाइम की यूनिट बचेगी, और वो भी वन अपॉन में, ठीक है। और टाइम की यूनिट क्या होती है, सेकेंड होती है। तो यहाँ से अपने पास लैम्डा डीके कांस्टेंट की यूनिट आती है सेकेंड इनवर्स। अब अपन बात करते हैं नेगेटिव साइन की। जैसा कि अभी स्टार्टिंग से अपन ने थ्योरी में एक ही बात की कि number of disintegration is directly proportional to the Number of radioactive source, that means DPS, disintegration per second. But वहाँ पे अपन ने नेगेटिव साइन के बारे में डिस्कस नहीं किया, बट यहाँ पे अपन ने जब मैथमेटिकली लिखा तो नेगेटिव साइन लिया। अब नेगेटिव सेवन साइन आपको क्या बता रहा है? The negative sign indicates that N is decreasing with time. N क्या है यहाँ पे? Radio active atoms. That means कि जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा वैसे वैसे आपके जो रेडियो एक्टिव एटम्स हैं, जहाँ पे RADIOACTIVITY की प्रोसेस हो रही है, जहाँ पे डीपीएस हो रहा है, डिसइंटीग्रेशन पर सेकेंड हो रहा है, वो रेडियो एक्टिव एटम्स टाइम के साथ साथ में डिक्रीज होते जा रहे हैं। और ये जो डिक्रीजिंग की प्रोसेस है यह मैथमेटिकली नेगेटिव साइन इंडिकेट करता है। That means mathematically negative sign radioactive atoms की संख्या जो कम हो रही है उसको दर्शा रहा है। अब अपन बात करते हैं इसी डेरिवेशन को आगे ले जाने के लिए, तो अपने को क्या करना होगा, ये जो ऊपर अपन ने फॉर्मूला लिखा minus D N by D T is equal to lambda N, हमें इसका इंटीग्रेशन करना होगा। अब आप इंटीग्रेशन के बारे में सोचोगे कि इंटीग्रेशन क्या होता है। यहाँ पे बात हो रही है अवकलन और समाकलन वाले इंटीग्रेशन और डिफ्रेंशिएशन के, तो वहाँ से that means अब हम इस फॉर्मूले का जब इंटीग्रेशन करते हैं तो इंटीग्रेशन की जो प्रोसेस है वो हमने यहाँ पे नहीं लिखी है कि किस तरीके से इंटीग्रेशन होगा। अपन डायरेक्ट फॉर्मूले की बात करें कि आपको इंटीग्रेशन के बाद में रिजल्ट क्या मिलता है। After integration the equation can be written as, और इंटीग्रेशन के बाद में अपने पास इक्वेशन आती है N is equal to N naught E की power minus lambda T, where N naught is equal to initial number of atoms and N is equal to atoms after disintegration. That means N naught यहाँ पे क्या है, स्टार्टिंग में आपके पास कितने रेडियो एक्टिव एटम्स है उनकी संख्या कौन बता रहा है, एन नोट बता रहा है। और एन आपको क्या बता रहा है यहाँ पे, एटम्स आफ्टर डिसइंटीग्रेशन। जैसे ही डिसइंटीग्रेशन हुआ उसके बाद में वहाँ पे कितने रेडियो एक्टिव एटम्स बचे। ठीक है, तो ये अपनी नॉर्मल सी इक्वेशन अपने पास आई है। अब अपन यहाँ पे बात कर रहे हैं कि ये इक्वेशन की अपने को ज़रूरत क्यों पड़ी, because जो अपना नेक्स्ट टॉपिक होगा वो है अपना हाफ लाइफ। अब हाफ लाइफ क्या होती है डिस्कस करेंगे कल आराम से, अपने नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। तो हाफ लाइफ का जो डेरिवेशन होगा वहाँ पे अपने पास that means अपने को इस इक्वेशन की वहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी, तो वहाँ पे अपन डिस्कस करेंगे। और वैसे भी जो RADIOACTIVITY की जो इक्वेशन होती है वो आपकी यही होती है, N is equal to N naught E की power minus lambda T. N यहाँ पे आपके डिसइंटीग्रेशन के बाद में जो रेडियो एक्टिव एटम्स बचे हैं उनकी संख्या है, और N naught initial number of atoms की संख्या है। ठीक है, तो आज का लेक्चर अपना यहीं समाप्त होता है। नेक्स्ट लेक्चर में हम हाफ, हाफ लाइफ के बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you.